नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ये इतना बड़ा आपको नाम दिख रहा है ना, Finlandization, ये क्या होता है इसको हम जानेंगे। भाई Ukraine के ऊपर जैसे संकट छाया हुआ है, रूस ने आक्रमण कर रखा है और इस वक्त फिरकी ले ली है या फिर कहीं एक तरीके से मजा ले लिया फ्रांस के प्रेसिडेंट ने। तो फ्रांस के प्रेसिडेंट ने सलाह दी है रूस Ukraine को कि आप ना एक काम करिए, फिनलैंड की तरीके से Finlandization कर लीजिए रूस के साथ। आज आपको ये जानने को मिलेगा ये ये टर्म जो है वो क्यों इतनी सुर्खियों में बनी हुई है और जो मजा लिया गया है वो भी आप लोगों को आज को जानने को मिलेगा। पीडीएफ के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे देता हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में जो फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं, जो राष्ट्रपति हैं, उन्होंने सुझाव दिया है कि देखिए रूस और Ukraine का युद्ध समाप्त हो सकते हैं। कैसे समाप्त हो सकता है? अगर Ukraine जो है वो Finlandization कर ले। अब Finlandization भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज समझो, Ukraine ने ऐसा क्या कर दिया होगा कि आप सोच कर देखो, Ukraine ने ऐसा क्या कर दिया होगा कि रूस ने उसके ऊपर आक्रमण किया होगा। भाई काफी सारे और रीजन भी हो सकते हैं, लेकिन एक सबसे बड़ा कारण आपको क्या लगता है जो काफी बार आपने सुना भी होगा, न्यूज के अंदर भी सुना होगा, एक बार खुद सोच कर देखिए सबसे बड़ा कारण क्या होगा कि Ukraine ने ऐसा कुछ किया जिसके कारण रूस भड़का और रूस ने उसके ऊपर आक्रमण करना शुरू कर दिया। तो अगर आपको नहीं याद आ रहा तो मैं बता देता हूं, NATO. भाई साहब जो NATO है, एक तरीके से Ukraine बोला कि मुझे ना NATO के अंदर शामिल होना है। NATO यानी जो अमेरिका ने अपने साथ कुछ देशों को मिलाकर एक संगठन बना रखा है NATO, उसके अंदर शामिल होने की इसने अपनी इच्छा जता दी। बस यही करना था और यही समझो इसकी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि यहाँ के जो प्रेसिडेंट है Ukraine के वो है कॉमेडियन, मतलब पहले वो हंसाया करते थे <laughs> और अब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने हंसते हंसते ऐसा कह दिया कि भैया हम ना NATO में शामिल होना चाहते हैं। भैया NATO में शामिल होना चाहते हैं, बस इतना ही सुनना था रूस के प्रेसिडेंट valdimir putin जी को, तो उन्होंने आक्रमण कर दिया, कहते आओ तुमको मिलाएंगे हम आपको ना, NATO में। तो ये सबसे बड़ा कारण है कि भाई रूस ने अटैक कर दिया Ukraine के ऊपर NATO के NATO में शामिल होने की, बस इस इच्छा को बस इसने निकाला ही था और कह दिया कि भैया चलो तुम्हें NATO मिलाएंगे, NATO छोड़ो हम वापस यूएसएसआर बनाएंगे वापस अपना, क्योंकि आपको पता है 1991 के अंदर ये टोटल 15 देशों के अंदर विभाजित हुआ था यूएसएसआर, आप देख सकते हैं कि ये रहा। तो यहाँ पर वापस इसको मिलाने की एक तरीके से साजिश रच रहा है रूस। अब यहाँ जानने वाले हैं कि ये Finlandization, <laughs> अजीब सा ही नाम है, Finlandization ये क्या है। तो उससे पहले थोड़ा सा इतिहास को जान लेते हैं। देखिए इतिहास में अगर आप देखें 1935 से लेकर 1945 इन दोनों के बीच को अगर आप देखें तो यहाँ पर क्या चला था, सेकंड World War चला था, सेकंड World War चला था। अब सेकंड World War जब खत्म हुआ था तो दो सबसे बड़ी ताकतें जो थी वो उस वक्त उभर कर सामने आई थी, एक थी यूएसए और एक था यूएसएसआर। आज की डेट में ये रूस है। 1991 के अंदर इसका विघटन हो जाता है, यानी 15 देशों में टूट जाता है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने मैप लगा भी रखा है और ये सारी चीजें आपको पीडीएफ में मिलेंगी। तो रूस जो था सबसे बड़ा एक तरीके से निकल के ही किस्सा आया था और सेकंड नंबर पे Ukraine है। Ukraine यानी कि यूएसएसआर में जो सबसे बड़ा जो देश है वो सब नंबर वन पे रूस और सेकंड नंबर पे Ukraine निकल कर आया। तो यहाँ पर जब था World War सेकंड खत्म हुआ तो World War सेकंड खत्म होने के बाद यूएसए यूएसए की एक अपनी एक सोच है, होता है ना विचारधारा की, विचारधारा है भाई। यूएसए की जो विचारधारा है वो कैपिटलिज्म की है, यानी पूंजीवादी की, पूंजीवादी इसकी विचारधारा है। और जो यूएसएसआर की है जो विचारधारा है वो साम्यवाद यानी कम्युनलिज्म की जो इसकी विचारधारा है। अब यहाँ पर लड़ाई स्टार्ट होती है 1945 के बाद विचारधाराओं की, वॉर ऑफ नैरेटिव। आपने एक मूवी देखी होगी द कश्मीर फाइल, जैसे उसमें बोला जाता है ना कि आज की डेट में जो वॉर चला हुआ है वो नैरेटिव का वॉर चला हुआ है, यानी विचारधारा का युद्ध चला हुआ है। तो इन दोनों के बीच में युद्ध स्टार्ट होता है, शीतकालीन युद्ध कह सकते हैं, Cold War जो है वो स्टार्ट होता है इन दोनों के बीच में, यानी एक दूसरे के आमने सामने ना आकर अपने आसपास के क्षेत्र में या वहां पर अपनी पावर को लड़ा लिया इन्होंने, या फिर अपने अंडर कुछ कह सकते हैं कि अपने गुट के अंदर कुछ देशों को मिला लिया, तो इनके बीच में युद्ध स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर इस साइड जो है वो अमेरिका था और अमेरिका ने ये जो यूरोप का जो पश्चिमी हिस्सा है, ये जो हो गया, ये वेस्टर्न हो गया, ये ईस्टर्न हो गया। तो अमेरिका ने बोला अपने इस पश्चिमी हिस्से वाले यूरोप को, कहा कि देखो तुमने भैया सेकंड World War खत्म कर लिया और तुम्हारी हालत हो गई है बहुत ज़्यादा ख़राब, क्योंकि भाई बिल्कुल बिक चुके थे ये जो देश थे, भाई यूके हो गया, जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया, इनकी हालत हो गई थी बहुत ज़्यादा ख़राब, क्योंकि World War टू के अंदर इतना ज़्यादा कुछ माल जान की हानि हुई थी, भाई एकदम कंगाल होने की कगार पर थे। उस वक्त अमेरिका जो था नया नया उभर के सामने आया था, क्योंकि पैसे थे अमेरिका के पास। तो अमेरिका ने इन सब देशों को बोला कि आप एक काम करिए ना, आप मेरे साथ जुड़ जाइए। एक तरीके से यूएसए कह रहा था कि आपको मैं कुछ पैसे दे देता हूं और आप आने वाले टाइम में बस अमेरिका की जय जयकार करनी है आप लोगों को। एक तरीके से यूएसए अपनी विचारधारा के लोगों को या अपनी विचारधारा की देश को एक साथ लाने की कोशिश कर रहा था। और उस वक्त अमेरिका ने इन देशों को अपने साथ शामिल करने के लिए कहा था कि मैं आप लोगों को तेरह बिलियन डॉलर दूंगा। ये कब की बात है? 1948 की बात है, ध्यान रखना। 1948 की बात टाइम में अमेरिका ने कहा था कि मैं आप लोगों को वापस खड़ा करूंगा, आप लोगों को वापस डेवलप करूंगा, वहां पर सारी सुविधाएं मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, आपको मैं तेरह बिलियन डॉलर जो है वो यहाँ पर रुपए दूंगा, मतलब डॉलर दूंगा एक तरीके से। तो यहाँ पर तेरह बिलियन डॉलर देने की बात हो गई। और यहाँ जो ये यूके है भाई साहब, ये एकदम कंगाल हो चुका था। 1948 में बता रहा हूँ, एकदम कंगाल हो चुका था, क्योंकि इसके पास कुछ नहीं बचा था।
इस तेरह बिलियन डॉलर में से पचास परसेंट, पचास परसेंट मनी जो है वो यूके लेके चला जाता है। और यूके कहता है कि भाई मैं आपके गुण गाऊंगा। अमेरिका को कहती है कि मैं आने वाले टाइम तक जितना भी होगा, मैं, मैं मरते दम तक मैं तो जय जयकार करूंगा अमेरिका की। ये हो गया यहाँ पर। और इस प्लान को कहा जाता है कि ये जो अपने साथ इस विचारधारा में मिला रहा था, इस प्लान को कहा जाता है मार्शल प्लान। ये जो मार्शल प्लान जो था वो किसने चलाया था? वो चलाया था अमेरिका वालों ने। अमेरिका वाले क्या कर रहे थे, अपनी विचारधारा के देशों को एक साथ लाने की कोशिश कर रहे थे, अपनी एक गुट बनाने की कोशिश कर रहे थे। वो यूके तो ऑलरेडी आ चुका था कि भैया मेरे को दे दो इतना, यूके ने ले लिए पचास परसेंट, कुछ एक हिस्सा जर्मनी को, फ्रांस को मिल गया, एक दो मिलियन जो है फ्रांस और जर्मनी इन्होंने ले लिया। तो एक तरीके से ये जो पश्चिमी जो यूरोप देख रहे हो वो कहीं ना कहीं अमेरिका के साथ मिल गया था। अब इधर Russia रह गया अकेला। Russia बोला भाई ये क्या चल रहा है भाई, हमारे इलाके में यानी यूरोप में आके तुम यूरोप के ही देशों को अपने साथ मिला लोगे और हमारे साथ लड़ाई कर लोगे, ना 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 ना, ऐसे थोड़ा ना चलेगा। तो यहाँ रूस जो है वो अपने, देखो ये रूस जो है ये यहाँ पर, एक मिनट थोड़ा सा मैं डार्क सा कलर ले लेते हैं, नहीं ये भी नहीं चल रहा क्या, ये ले लेते हैं, ये भी नहीं चल रहा क्या, अरे ये चल जाएगा, हाँ। तो ये ये हो गया जो ये सारा ये आप देख रहे हो ना, ये पहले जो रूस ही हुआ करता था, ये जो रूस ही हुआ करता था, तो रूस ने कहा भाई हमसे रह के, भाई हमारे एरिया में आके हमसे बैर कर लोगे, ऐसे कैसे चलेगा। और ऊपर आप देखिए ये रहा फिनलैंड, ये फिनलैंड रहा। तो यहाँ पर रूस ने क्या किया, अपने यहाँ पर जितने भी जो देश हैं उनको अपने गुट के अंदर मिलाना शुरू किया, और उस गुट को अंदर मिलाने की प्लान, उस प्लान को कहा गया है मोलोटोव, मोलोटोव, मोलोटोव जो है वो प्लान का नाम दिया गया। ये Russia का जो यू यूके यू यूएसए का जो प्लान था उसको मार्शल, और Russia का जो प्लान था मोलोटोव जो प्लान कहा गया। ये सारे जो काम थे वो एक तरीके से अपने अपने विचारधारा के एरिया के देशों को एक साथ लाना था। तो रूस जो है वो साम्यवाद को प्रमोट कर रहा था, जो अमेरिका है वो कैपिटलिज्म को प्रमोट कर रहा था, ये सब चीज़ें हो रही थी। अब यहाँ पर ये बैठा एक देश, ये बैठा है फिनलैंड। फिनलैंड भाई साहब एक तरीके से मुहाने पे बैठा है, इसके मुंह के ऊपर बैठा है रूस के। तो वो अमेरिका भी चाह रहा था कि इसको खरीद ले, क्योंकि इसके आसपास के जो ये जो नॉर्वे, स्वीडन, ये सारे आ चुके थे इसके पास, अमेरिका के पास। अब रूस के पास यहाँ पर बैठा था फिनलैंड, मुंह के ऊपर बैठा। अब फिनलैंड को रूस भी शामिल करना चाह रहा और यूके जो यूएसए वो भी शामिल करना चाह रहा कि भैया मैं आपको पैसे दूंगा, आ जाओ हमारे साथ मिल लो। रूस भी शामिल करना चाह रहा कि मैं आपको पैसे दूंगा, मेरे साथ मिल जाओ यहाँ पर। अब यहाँ पर फिनलैंड बोला कि भाई मैं नहीं मिलूंगा किसी के साथ भी, मैं किसी के साथ भी नहीं मिलूंगा। 1948 में ये एक संधि कर लेता है रूस के साथ, रूस के साथ ये संधि करता है, देखो भाई साहब आप क्या कहते हो कि आप अमेरिका के साथ जाने से हमें मना करते हो, नहीं जाएंगे, लेकिन हम आपके साथ भी नहीं आएंगे, हम रहेंगे गुट निरपेक्ष। भारत जो कब से नॉन अलायंस का एक हमेशा पालन करता रहा है कि हम किसी के साथ भी नहीं जाएंगे। वो एक तरीके से रूस भी कह रहा था कि हम किसी के साथ नहीं जाएंगे, हम यहाँ पर गुट निरपेक्ष रहेंगे, किसी के गुट में शामिल नहीं होंगे, लेकिन एक वादा आपसे ये करते हैं कि हम कभी NATO में कभी शामिल नहीं होंगे। ध्यान सुनना, इसने क्या बोला, कभी हम कभी NATO में कभी शामिल नहीं होंगे, हम कभी किसी मार्शल प्लान में शामिल नहीं होंगे, लेकिन साथ ही साथ जो आपकी मोल्टोव की जो एक संधि है या फिर जो प्लान है इसके अंदर हम कभी शामिल नहीं होंगे। तो ये जो है फिनलैंड ने बोली। और जानकर हैरानी होगी 1948 में जब इसने संधि की थी अपने यूएस यूएसएसआर के साथ, उस वक्त तो यूएसएसआर हुआ करता था, यूएसएसआर के जब इसने साथ संधि करी थी तब से लेकर आज तक रूस ने कभी इसके ऊपर अटैक नहीं किया है। तो ये जो है बात बोल दी फ्रांस ने Ukraine को कि भैया आप कर लो ना, क्या जाता है, आप भी बोल दो फिनलैंड के तरीके से आप जो है वो रूस के साथ Finlandization करना चाहते हो, आपका एक और नया नाम आ जाएगा यूक्रेनाइजेशन, ऐसा कुछ करके एक नाम बना दिया जाएगा और यहाँ पर आप दोनों के बीच में युद्ध जो है वो समाप्त हो जाएगा। क्योंकि सबसे बड़ा कारण आप देखें तो Ukraine का कहीं ना कहीं NATO की तरफ, भाई रूस जो चाह रहा है वो रूस का एक तरीके से कहना था कि वार्सा एक संधि, एक वार्सा प्लान चला करता था रूस का और इधर NATO जो है वो इसका चलता था। यहाँ पर रूस ने अपना वार्सा प्लान एक तरीके से खत्म कर दिया था। रूस कह रहा था कि आज की टाइम में जो बात हुई थी कि कोई भी जो है वो किसी भी गुट में शामिल नहीं होगा, लेकिन अमेरिका इस बात से काम आने वाला था, वो आज भी गुट निरपेक्ष चल आ, मतलब कि गुट की नीति अपनाता ही है, वो देशों को अपने साथ मिलाने की कोशिश करता है और ये बात रूस को पसंद नहीं थी। और यहाँ पर Ukraine जो है वो NATO के अंदर शामिल होने की बात करता है, ये रूस को और भड़का दिया था। अब कहीं ना कहीं बोला जा रहा है कि Ukraine जो है वो यहाँ पर मना कर दे कि भैया हम NATO के अंदर नहीं जाएंगे, तुम्हारी सारी गलती माफ कर देगा पुतिन साहब। <laughs> ये बात बोली गई है फ्रांस ने, बात वही ये इनको एक सलाह दे डाली है। तो अब थोड़ा सा हम इसके बारे में और जान लेते हैं, बात कर लेते हैं इस Finlandization के बारे में। देखो, मॉस्को और पश्चिम के बीच सख्त तटस्थता की नीति, यानी कि हम यहाँ पर न्यूट्रल रहेंगे, ना तो हम अमेरिका के साथ मिलेंगे ना हम रूस के साथ मिलेंगे। ये जो नीति जो अपनाई गई थी शीत युद्ध के दौरान अपनाई गई थी फिनलैंड के द्वारा, इसी को Finlandization कहा जाता है। क्लियर। और ये जो सिद्धांत है तटस्थता, यानी कि हम न्यूट्रल रहेंगे, इसका मतलब ये था कि देखो, इसका मतलब ये नहीं है कि हम यहाँ पर मित्रता नहीं रखेंगे, हम भाई मित्रता भी रखेंगे अमेरिका के साथ, हम मित्रता भी रखेंगे यूएसएसआर के साथ, हम सहयोग भी करेंगे, सहायता भी करेंगे एक दूसरे के साथ, लेकिन हम किसी भी किसी भी गुट के अंदर शामिल नहीं होंगे। और इसे फिनलैंड ने 1948 में यूएसएसआर के साथ इस योजना के ऊपर हस्ताक्षर किए थे। समझ में आया ये क्या बोला मैंने? ये था 1948 में फिनलैंड और रूस के बीच में हुई एक संधि, फिनो सोवियत ट्रीटी कहा जाता है इसको, फिनो सोवियत ट्रीटी कहा जाता है इसको। क्लियर। और इस ट्रीटी के आर्टिकल नंबर एक में यह लिखा गया है कि फिनलैंड यानी फिनिश क्षेत्र के माध्यम से सोवियत संघ, जर्मनी या किसी भी राज्य द्वारा अगर हमला होता है फिनलैंड के ऊपर तो फिनलैंड को अधिकार है वो अपनी जमीन की रक्षा कर सकता है अपने हिसाब से, और उसके लिए वो किसी भी बल का यानी थल सेना का, नौ सेना का, वायु सेना का वो यूज कर सकता है। यानी अपनी जमीन को बचाने के लिए वो अपनी हर सेना का यूज कर सकता है, अपनी गरिमा को बनाए रख सकता है। और साथ ही साथ अगर उसको जरूरत पड़ती है हेल्प की तो सोवियत रूस जो है यानी कि यूएसएसआर जो है उसकी हेल्प करेगा। और यहाँ पर इस ट्रीटी में लिखा गया था कि जब अगर हेल्प मांगी जाएगी फिनलैंड के द्वारा तो यूएसएसआर अपनी हेल्प जो है वो पहुंचाएगा फिनलैंड को। तो ये ट्रीटी की जाती है यहाँ पर। क्लियर हुआ। अब ट्रीटी जो की गई थी 1948 में की गई थी, 1992 तक एक तरीके से 1991 में विघटन हो जाता है यूएसएसआर का। टोटल 15 देश बनते हैं, जिसमें सबसे बड़ा देश जो है वो रूस निकल कर आता है, दूसरे नंबर पे यूक्रेन निकल कर आता है। तो 1991 में जब ये दो जो यूएसएसआर है वो जब इसका विघटन होता है तो यहाँ पर जो संधि है 1948 से लेकर 1992 तक चलती है। फिर बाद में क्या होता है भाई, रूस के साथ क्या व्यवहार अपनाया जाता है भाई, ये जो ट्रीटी जाती है इनकी Finlandization की, वो बहुत अच्छे से जाती है। एक तरीके से हार्ट थी ये ट्रीटीज, दिल था ये जो सिद्धांत जो अपनाया गया था फिनलैंड के द्वारा, इस चीज को वो आगे भी कंटिन्यू करता है। क्लियर। और इसको कहा जाता है Paasikivi-Kekkonen Line, <laughs> बड़ा ही अजीब नाम है, ये देख लेना आपके सामने लिखा हुआ है और पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो फिनलैंड के इस दृष्टिकोण से, जिसकी राजधानी क्या थी, हेलसिंकी है और फिनलैंड की खाड़ी में स्थित है, संधि ने इसे बाल्टिक और पूर्वी यूरोपीय राज्यों, जो राज्यों का मतलब यहाँ पर ऐसे समझना देश हैं, पूर्वी यूरोपीय देशों के हमले से यूएसएसआर में शामिल होने से बचाया। यानी कि यहाँ पर एक तरीके से गुट निरपेक्ष रहा और कहा कि भैया मैं किसी भी गुट में शामिल नहीं होऊंगा, लेकिन अपनी जमीन की रक्षा कर सकता हूं यहाँ पर। तो एक तरीके से इसको अलग ही रखा और आज तक ये इसके ऊपर किसी ने हमला नहीं किया। और इसने देश की महान शक्तियों के बीच वाले संघर्ष से बाहर रखते हुए लोकतंत्र, पूंजीवाद के मार्ग पर चलने की अनुमति दी। यानी इसमें कैपिटलिज्म है, डेमोक्रेसी भी है और ये अपने हिसाब से चलता है, क्योंकि इसने बोल दिया कि भैया मैं अमेरिका अमेरिका के साथ शामिल नहीं होऊंगा। क्लियर। और फिनलैंड ने, जैसे मैंने कहा ना, मार्शल प्लान, मार्शल प्लान किसने चलाया था, मार्शल प्लान प्लान चलाया था अमेरिका ने, तो मार्शल प्लान में वो शामिल नहीं हुआ। और इसने उन मामलों में अपनी न्यूट्रलिटी यानी तटस्थ रुख अपनाया जिसमें सोवियत सोवियत और पश्चिमी असहमत थे। यानी उत्तरी अटलांटिक संधि NATO में और यूरोप यूरोपीय सैन्य शक्ति से अलग रहा, कौन रहा, फिनलैंड रहा, यानी NATO में वो शामिल हुआ। साथ ही साथ उसने वार्सा संधि, वार्सा संधि जो थी वो थी इसकी यूएसएसआर की, यानी रूस की जो थी, तो ये इससे भी अलग रहा, यानी ये दोनों से अलग रहा और अपने आप को न्यूट्रल बना के चला। और यही बोला गया है फ्रांस के द्वारा कि भाई आप एक काम कर लो ना, यूक्रेन वालों को आप शामिल हो जाओ, ये शामिल क्या, Finlandization कर लो, यानी आपका भी यूक्रेनाइजेशन कर लेंगे।
तो ये सारी बातें ताम झाम ये जो बोला गया है, भाई आपने अगर NATO की बात ना बोली होती तो शायद आज रूस आपके ऊपर अटैक ना कर रहा होता। आप अगर रूस के साथ सही ढंग से मिलकर रहा होते तो आज शायद आपकी जो हालत कर रखी है वो रूस ने ना की हुई होती। तो सबसे ज़्यादा कारण यही है, सबसे बड़ा कारण यही है कि Ukraine ने कहीं ना कहीं ये जाहिर कर दिया कि मैं NATO के साथ आना चाहता हूँ, वो एक गुट में शामिल होने की बात कर रहे हैं। क्लियर हुआ आप सबको? अब आगे चलते हैं। अब आगे की राह क्या है? देखिए आगे की राह सभी जो लोग एक कहीं ना कहीं दबी आवाज़ में रू Ukraine को ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप ना एक काम करिए, आप कर लीजिए संधि, आप रूस के साथ बात कर लीजिए, उनको बोल लीजिए हम NATO में कभी शामिल नहीं होंगे, ये बात बोल दीजिए। क्योंकि आपका एक जो फैसला है युद्ध लड़ने का, क्योंकि देखो NATO आपकी हेल्प के लिए आएगा भी नहीं, सच में नहीं आएगा, वो कहीं ना कहीं सैंक्शन सैंक्शन खेल रहा है। और जैसे सैंक्शन लगाए गए हैं रूस के ऊपर, भाई आपको जानकर हैरानी होगी भुखमरी के हालात हो गए हैं आसपास के देशों में। क्योंकि सबसे बड़ा भाई यहाँ से गेहूं खाने की चीज़ें जो हैं वो जाए जा मतलब पहुंचाई जाती थी बाकी देशों में, साथ ही साथ रूस पहुंचाया करता था अपने यहाँ पर जितने खाने उत्पाद होते थे उसका ढाई गुना वो आसपास के क्षेत्र में पहुंचाता था। अब वहां पर रूस, अमेरिका ने इनके ऊपर, रूस के ऊपर प्रतिबंध लगा डाला। अब प्रतिबंध लगाने के कारण वो सामान कोई दूसरा देश खरीद नहीं रहा, भूखमरी के हालात हो गए हैं। और भूखमरी के हालात होने के कारण वहां पर एक तरीके से समझो World War की ही स्थिति उत्पन्न हो गई है। अब गेहूं की लड़ाई चल रही है यार, तो ऐसे हालात अब राष्ट्र, अब देखो अमेरिका ने कहीं ना कहीं ये युद्ध स्टार्ट करने के ऊपर भूमिका निभाई है, उसने उकसाया है, उसने Ukraine को उकसाया कि हम कर लेंगे कर लेंगे, चलो चलो। और सही बात बोली जाती है कि भैया देखो किसी के उकसाने के ऊपर युद्ध नहीं लड़ना चाहिए, खुद की क्षमता देखो कि तुम में दम है या नहीं है। और ये जो, जो राष्ट्रपति हैं Ukraine को, इनके पास दूरदर्शिता तो बिल्कुल नहीं लगती है। इनको सोचना चाहिए था भैया वो रूस से अकेले नहीं लड़ पाएंगे और कौन उनका साथ देगा नहीं देगा, ये सारी चीजें इनको सोचनी चाहिए थी। एक लीडर का एक मकसद एक होता है ना कि लीडर के पास एक गुण होना चाहिए कि वो आने वाले वक्त को भांप पाए कि भाई क्या हो सकता है, कौन मेरा साथ दे सकता है, कौन नहीं। कोई इनको साथ नहीं दे रहा है, केवल केवल हथियार भेजे जा रहे हैं। अरे हथियार को चलाने के लिए लोग तो चाहिए ना, लोग तो मर रही हैं, आप कहां से इनकी हेल्प कर रहे हो? हथियार भेजकर, पैसा भेजकर, भैया पैसों का वो करेंगे क्या? उनको लोग चाहिए, हथियार आगे चलाने के लिए लोग चाहिए वहां पर, वो तो भेज के दिखाओ, वो कोई भेजेगा नहीं यहाँ पर। तो NATO इनकी कभी हेल्प नहीं करने वाला है। तो कहीं ना कहीं ये बात बोली जा रही है Ukraine ये संधि कर ले, अपने देश को बचाए, शांति वहां पर बनाए रखेगा। अगर वो रूस से ये बोल दे कि हम कभी भी NATO के अंदर शामिल नहीं होंगे, और इस चीज के ऊपर रूस जो है वो शायद पीछे हटे और इनको सही ढंग से बस कह सकते हैं कि जीने भी दे, वहां पर दोबारा से चीज़ों को नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइज किया जा सकता है। तो उम्मीद है कि ये सब चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होगी कि Finlandization क्या है, फिरकी ले ली गई है। भारत ने भी ये बात बोली थी कि भाई आपस में बैठकर बात सुलझा लो, और हमेशा जैसे भारत ने एक नीति अपनाई है गुट निरपेक्ष की, कहीं ना कहीं आप देखो तो कि भारत की जो डिप्लोमेसी है वो पूरी दुनिया में उसका ढंका बच रहा बज रहा है। क्लियर? तो।
उम्मीद कर रहा हूँ कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। क्लियर हो गई हों तो मुझे कैसे बताएं, लाइक कर दीजिए चैनल वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पर Self Study लिख लीजिए, आपको इस तरीके का आइकन नजर आएगा, तो सीधे वैसे भी कनेक्ट हो सकते हैं आप। क्लियर। और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर करना ना भूलें वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you for watching this video.